क्लास में हम लोग कुछ फिजिक्स के प्रोब्लम्स करेंगे यह यूसफुल रहेंगे आपको नीट एज़ाम और अधर कॉंपेटिव एज़ाम के लिए तो दीके यह फर्स प्रोब्लम है अगर आप देखेंगे अगर आप वेट करोगे तो जाधा वेट दिखाएगा लेकिन वाटर में अगर आप वेट करने जाओगे तो उसका वेट बेसिकली कम हो जाएगा अगर आप देखेंगे तो देखेंगे पहले हम अबजेक्ट को अगर एर में वेट करते हैं तो यह देखेंगे यहाँ पर मैंने एक स्प्रिंग बनाया हुआ है तो यह अगर हम अबजेक्ट लेते हैं और इसको अगर हम एर में अगर वेट करते हैं तो यह देखेंगे एर म के उपर क्या है यह वेट है जनी ग्रेविटेशनल फोर्स है तो यहाँ पर यह स्प्रिंग इस मास को पूल कर रहा है तो मास भी यह स्प्रिंग को पूल करेगा यह देगे यह मास भी यह स्प्रिंग को यहाँ पर पूल करेगा और इसके वज़े से जो इसका पॉइंटर है य यह यहां पर उसकी weight दिखा रहे है जो यहां पर दिखा रहे है इसका weight जो है यह 0.5 kg force इसका मतलreu यह 0.5 kg read करेगा और weight com बोलते है 0.5 kg g यह 0.5 kg force लग रहा है इस spring के उपर तो यह pointer read करेगा 0.5 kg अब यही पुरे system को अनो जो क्या करेंगे water के ऐदर डालेंगे यहां पर मैं एक वेसल बना रहा हुआ तो इस वेसल के अंदर हमने लिक्विड भरा हुआ है और इस लिक्विड के अंदर अभी अम लोग क्या कर रहे है यह सिस्टम को पुरा immerse करेंगे तो यहाँ यह spring को मैंने यहाँ पर immerse किया हुआ है यह spring को मैंने यहाँ पर immerse किया हुआ है अब देखे यह जो हमारा weight निकि जो object है इसके उपर जो weight लगेगा निकि यह gravitational force तो इस पर लगेगा और यह जेखे यहाँ पर यह spring का pull है यह spring का हमारा pull है लेगन साथ में इस object के उपर क्या होगा यह bioancy force भी लगेगा तो साथ में इस object के उपर और एक जो pull लगेगा इसको बोलते है that is bioancy force या upthrust तो इसके उपर upthrust भी लगेगा तो यह जो हमारा pull है अब अब देखे यह हमारा pull जो है इस object के उपर यह कम हो जाएगा तो इसके वज़े से यहाँ पे जो spring के उपर pull आ रहा है यह हमारा कम हो जाएगा यह देखे यह action और reaction है तो यह spring के उपर हमारा pull कम आ जाएगा तो spring के उपर pool कम आया जाएगा क्यूं कि यह weight के साथ इसके उपर upthrash भी लग रहा हुआ है जो liquid जो है इसके उपर upthrash लगा रहा है तो यह weight को यह dilute कर रहा है यह जो pull है इसके effect को यह upthrash कम कर रहा है अब्तरश जो है इसके effect को ये कम कर रहा है तो इसके वज़े से यहाँ पे जो ये spring के उपर पूल आने वाला है ये कम होने वाला है ये जो हमारा pointer रहेगा अब ये थोड़ा ऊपर चला जाएगा और ये ऊपर read करेगा हमको यह पूछा गया है कि यह उपर कितना रीड हो जाएगा तो मतलम जब इस आपजेक को हम लिक्विड के अंदर डालेंगे तो यहाँ पर जो पूल लग रहा था वो हमारा इमजी था यह जो वेट है एफेक्टिव वेड जो है यह निकि नीचे की तरफ जो पूल लग रहा यह हमारा क्या हो जाएगा कम हो जाएगा विकॉज अप्तरश्ट इसके वज़े से यह पॉइंटर थोड़ा ओपर चला जाएगा तो यह वेट हमको कम दिखाएगा और हमको पूछा गया है कि यह कितना दिखा रहा है निकि हमको अपिरेंट वेट फाइंड करने है तो सब स अपर दें कि यहां पर जो पूल लग रहा है यहां पर यह इस अप्जेक्ट के उपर जो पूल है पूल प्लस अप्तरश जो है यह यहां पर जो इसके उपर पूल लगेगा यह जो स्प्रिंग के उपर पूल लगेगा इस वेट में से आपको अप्तरश निकालना और यहां पर रहा है यह अफ्त्रफ से कम हो जाएगा और यही रहेगा हमारा अपेरेंट वेड़ थो यहां पर मैं हो मैं इसका यहां पर देखें यह हमारा mg है, minus weight of displaced liquid, weight of displaced, यहां पर मैं लिख रहा है weight of displaced liquid, and that is equal to mg minus mass of the water displaced multiply by g आप जानते हो density of water is equal to mass of water upon volume of water mass of water displaced is equal to density of water into volume of the water displaced and what is the volume of the water displaced same as the volume of the solid अब देखे अब हम numerical values पूट करेंगे mg जो रहेगा ये weight of the solid है weight of the solid in air that is देखे 0.5 kg force है तो मैं यहाँ पर इसको g के terms में लिखता हू that is 0.5 kg तो उसका mass हो गया और जब g से multiply जाएगा तो ये weight हो जाएगा मतलम 0.5 kg force और density of water जो हमारे पास यहाँ पर 1000 है अब रहता है हमको volume of solid निकालना है तो वो हम ये information से निकाल सकते है mass upon density volume जो है ये mass और density को divide करना पड़ेगा तो solid की density ये mass दे भी है यह 0.5 को 5000 से divide करना पड़ेगा तो ये देखे ये 0.5 मैं numerator पे यहाँ पर लिखता हो और इसको divide करता हो 5000 से तो ये भी हमारा क्या आएगा यहाँ पर kg force आएगा अब क्या हो जाएगा 0.5 ये 1000 अब इसको हम ऐसा लिख सकते है अगर calculation करने जा रहे है इसको हम ऐसा लिख सकते है 0.kg force minus 1000 into 0.5 divide by 5 into 10 raise to power 1000 ये cancel हो जाएगा देखे ये आप आप देखे नेक्स स्टेब पे आप तो आप देखे नेक्स स्टेब में हम इसको ऐसा लिख सकते है that is 0.5 kg force 0.5 by 1 0.5 divided by 5 आपका 0.1 आएगा minus 0.1 kg force तो इसका मतलम ये जो हमारा answer रहेगा that is 0.4 kg force तो इसका मतलम जो apparent weight रहेगा that is apparent weight of solid in water ये अपेरेंट weight apparent weight of solid in water is equal to 0.4 kg force तो ये देखे ये इसका answer है इसका मतलम या पर जो spring के उपर जो force आएगा वो कम आएगा तो spring के उपर जो pull रहेगा प्रॉब्लम के तरफ बढ़ते है यह ते यह प्रॉब्लम है कि metal cube of edge that is 5 cm मतलब metal cube है उसकी side 5 cm है और density दीग है 9 grams per centimeter cube is suspended by thread so as to be completely immersed in a liquid of density 1.2 grams per centimeter cube find the tension in the thread तो इस question के अंदर दिया गया है कि आपको एक liquid दी गई है और यहां पर दिया गया है कि इस liquid के अंदर हमें क्या करना है एक metal cube को डालना है जिसकी side है 5 cm तो हम इसके अंदर एक metal cube को डालेंगे जिसकी side है यहाँ पर 5 cm तो देगे यह हमने यहाँ पर एक metal cube को डाला हुए तो हमने यहाँ पर साइड जो है यह 5 cm हर साइड इसकी 5 cm है हर साइड जो है इसकी यह 5 cm है यह देखें अब इसकी density भी दी गई यह 9 ग्राप्स पर सेंटीमेटर qubit is suspended by a thread तो यह पर यह thread लग है यह देखें यह tempted bucket कि यह thread से suspend किया जा रह रहा है तो अब क्या होगा यह thread जो है इस main dropdown को अपर पुल कर रहा है और वही action जो हो रहा है यह इसको क्या मिलेगा thread को क्या मिलेगा reaction मिलेगा लेकिन इस ब्लॉक के ऊपर क्या-क्या forces लगे हुए एक तो weight लगा हुए नीचे की तरफ तो ये weight को जो है ये कम भी कर रहा है weight को जो force कम करने वाला है वो है देखे आपका archimedes का force है और ये ब्लॉक के ऊपर लगेगा ये देखे ये अफ्तृंश लगेगा तिमिम्हें ये ये गिद्वाटर है ये ये यक्शं क्रहा horse कि ऊपर अप्तृंश लगने से मेर्गा यह जो weight का effect है ये कम हो जाए अब question ये पूछा गया है कि find the tension in the thread तो साब आपको दिख रहा है ये pull जो है ये tension है तो equation हम बना सकते हैं इसके लिए कि आप ये equation बना सकते हो कि pull यहनी कि ये tension है pull plus upthrust is equal to mg राइट अबर pulling force काम लोग क्या बोलते हैं that is tension always pulling force काम बोलते है tension तो tension is equal to mg minus upthrust निकि weight का effect जो है ये upthrust कम कर रहा है अब येकर next step में हम हैसा लिख सकते है that is tension is equal to mass of the solid multiply by g what is upthrust that is weight of the fluid displacement तो आपthrust जो रहेगा आपका ये weight of fluid जो रहेगा weight of liquid displaced ये weight of liquid जो रहेगा ये displaced हुगा next step में आप इसका हम ऐसा लिख सकते है that is mass of solid into g minus weight of liquid displaced ये weight of liquid displaced क्या आएगा minus mass of the liquid displaced into g तो हम इसको ऐसा लिख सकते है mass of liquid displaced into g फिर ये अभी हमारे पास information दी गई है वो density के terms में तो हम इसको ऐसा भी लिख सकते है that is density is equal to mass over volume density is equal to mass over volume तो अब next step में हम इसको ऐसा लिख सकते है that is what is the mass of the solid that is density of solid into volume of solid into g minus density of liquid into volume of the liquid displaced into g अब जो भी volume of the liquid displaced रहेगा वो सेम रहेगा हमारा volume of solid ये ये completely immersed है fluid में तो देरफोर density of solid into volume of solid into g minus density of liquid volume of solid into g ये g को हम common रख सकते हैं यहाँ पर ये दीगे हम g को यहाँ पर common रख सकते है density of solid into volume of solid minus density of liquid into volume of solid into अब ये निक्स्टेप में हम लोग क्या करेंगे यहाँ पर numerical values को put कर सकते हैं तो दीगे density of solid density of solid जो है ये हमको यहाँ पर इतनी दी गई है that is 9 grams per centimeter cube और volume हमको दिया गया है that is 125 centimeter cube तो हम यहाँ पर 9 और 125 को multiply कर सकते हैं तो इससे अमारा ये volume आ जाएगा यहाँ पर ये volume जो है ये हमारा 125 centimeter cube है और देखें हमको यहाँ पर density of liquid भी लगेगी यहाँ पर volume of solid जो है हमारा 125 centimeter cube है और density of liquid दी गई है that is 1.2 और 9 तो से solid की density हमको दी गई है that is 9 और liquid की density हमको दी गई है that is 1.2 यहाँ पर यह 9 grams per centimeter cube है और यहाँ पर यह 1.2 grams per centimeter cube multiply by 125 centimeter cube और यह जी से multiply हो रहा है तो हम ये CGS में आ जाएगा आपकर तो इसको हम G को ऐसी रखेंगे और यह grams है यह पर यह पर देखिए यह grams है और यह centimeter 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 cube कैंसल हो जाएगा अब हमको 125 into 9 करना है 125 into 9 हम करने जाएंगे तो यह देगे यह कितना आएगा 95 जा 45 9 to the 18 19 20 22 11 11 that is 1125 तो यह देगे यह answer हमारा यहाँ पर आएगा 1125 1125 ग्राम्स माइनस 125 into 1.2 125 और 1.2 को जब हम मंटिप्लाइ करने जा रहे है तो यह देगे 1.2 25 जा 10 22 जा 4 5 2 1 जा 2 1 5 जा 5 1 2 जा 2 1 1 जा 1 0 10 5 that is 150 यहाँ पर 150 है मुझे यहाँ पर माइनस करना है और यह यहाँ पर जी रहेगा तो इसका मतलम जब मैं इसको यहाँ पर माइनस करूंगा 1125 को अब मुझे क्या करना है यहाँ पर देगे यह 1125 को 150 से हमको माइनस करना है यहाँ से 0 निकल जाएगा तो यह 5 आएगा यह 0 रहेगा यहाँ पर 12 रहेगा यहाँ पर यह 7 रहेगा और यह 0 रहेगा और यह 10 रहेगा तो यह 975 रहेगा आप देगे ये 975 यहाँ पर ग्राम रहेगा और ये मल्टिप्लाइ हो रहा है जी से अब हम लोग जब इसको एंकेस से करने जाएंगे आप देगे ये 975 डिवाड़ अब थाउजं करेंगे तो ये किलोग्राम में हो जाएगा इसको मल्टिप्लाइ करेंगे 10 जी की वैल्यू तो ये हमारा फोर्स निकल जाएगा न्यूटन में आप देगे ये 975 डिवाड़ अब हैंडरेड मतलम ये 9.75 आएगा तो इस तरह से ये जो टेंशन है हमारा यहाँ पर यहाँ आया हुआ है इस नाइन सेवन्टिफाइव न्यूटन इस तरह से यह आमारा टेंशन है मतले हम यहाँ पर जो अब्जेक को हम हम हमर्स करेंगे इस अब्जेक को जब हमने इमर्स किया हुआ है लिकुट के अंदर तो इतना इसके ऊपर पुलिंग फॉरस है मतलम यह जो अब्जेक का वेड़ जो है ये 975 न्यूटन है जैस्टके आप दीए इस प्रब्लम में क्या दिया गया है ब्लॉक अप वोड इस फ्लोटिंग ऑन वाटर किस द्यामिंशन 50 cm x 50 cm x 50 cm x 50 cm इसाइड वाटर केल्कुलेट दी बाइवे दी फोर प्लोक इस इक्वल डो 9.8 नूटनस पर किलोग्राम तो इस problem में दिया गया है कि एक block of wood है और वो floating हो रही है वाटर वे और इसकी volume completely inside the water है तो यह अगर bioavancy force अगर equal है weight को तो यह object कहीं पे भी float कर सकता है तो यहाँ पर दिया गया है कि यह water के अंदर float हो रहा है है तो सबसे पहले मैं यहाँ पर यह देखे यह block of wood को बना रहा ही यह water के अंदर यहाँ पर यह float हो रहा है और यहाँ पर यह float हो रहा है completely तो यहाँ पर यह दिया गया है कि इसका जो डाइमेंशन है यहां पर दी गई है कि इसके हर साइड जो है यह 50 सेंटीमेटर है और हमको निकालना है बाइवन सी फोर सेक्टिंग उन दी ब्लॉक तो यह अबजेक्ट अगर यह फ्लोट हो रहा है इसका मतलम जो इसका जो वेट है देगे यह नीचे के तरफ यह वेट लग रहा है यह यह आपका इक्वल रहेगा बाइवन सी फोर्स यह यह अप्थरस्ट के इक्वल रहेगा तब इस प्रॉब्लम को हम सॉल्ब करेंगे हम यहां पर लॉटेशन यूस करेंगे तो इस पर जो अप्थरस्ट रहेगा यहां इसका जो वेट रहेगा वेट वेट इस इक्वल तो वाट इस अप्थरस्ट और अप्थरस्ट क्या रहेगा हमारा वेट ओफ लिक्विड डिस्प्लेश तो कि यहां पर उटर दिया गया है तो वेट ऑफ वाटर डिस्प्लेश तो हमकोन मासर वाटर डिस्प्लेश रहेगा उसको हम multiply कि से करेंगे G से तो यह हमारा बाइविंसी फोर्स बनेगा और हमारे पास यहाँ पर कोई मास्क की information नहीं दीगी लेकिन volume का information है तो density of water into to volume of the water displaced and it is equal to volume of the solid it is equal to volume of the solid raha that is equal to density of water multiply by volume of solid into G अब देगे यह वॉल्यूम डेंसिटी और अब हम नुम्रिकल वेल्यू सको पूट करेंगे डेंसिटी आप वाटर जो हमारा थाउजन है अब यह वॉल्यूम यहां पर दिया गया है 50 इंटू 50 इंटू 50 इंटू 50 यह तीन बार यह मल्टिप्ला हो रहा है तो सेंटीमेटर क्यूभ आएग और यह जी हमारा यहाँ पर 10 आएगा तो यह देखें माइनस 6 प्लस 4 कितना आएगा हमारा यहाँ पर माइनस 2 आएगा तो इसका मतलम यह जो रहाएगा यहाँ पर हमारा 50 इंटू 50 माइनस 3 प्लस यहाँ पर देखें यह माइनस 6 प्लस 3 कितना आएगा यहाँ पर माइनस 3 आएगा तो यह त्री बार 5 है तो 125 इंटो 10 रेस्टो पावर 3 multiply by 10 रेस्टो पावर यहाँ पर minus 2 रहेगा तो देगे यह final answer जो रहेगा हमारा यहाँ पर students यह आएगा 125 इंटो 10 रेस्टो पावर 1 यहने कि 125 जरो नोटन इसका मतलम इतना भाइवन सी force लगेगा तो देगे इस problem का answer क्या रहेगा therefore bio wind force जो हमारा रहेगा यहाँ पर इस question के अंदर therefore the bio wind force is equal to 1250 नोटन रहेगा तो इसका answer है हम नेक्स प्रोब्लम की तरह हम जाते है अब नेक्स प्रोब्लम की तरह हम चलते है तो देगे अब यह नेक्स प्रोब्लम है यहाँ पर पूछा गया है कि block of wood floats on water with 2 by 5 of its volume above the water surface calculate the density of the wood तो इस question के अंदर पूछा गया है कि block of wood है और यह यहाँ पर float हो रहा है water के उपर तो यहाँ पर दिया गया है कि यह water है यह students यह water है और block of wood यह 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 पर float हो रहा है और यह surface पर यह float हो रहा है लेकिन कुछ पार जो है इसका above the water surface है तो यह हमारा water है तो अगर हमने यह block of wood लिया हुआ है तो कुछ पार जो है इसका above the water surface है यह देगे तो कुछ part of the volume जो है इसका अबाव दी surface है यहाँ कि 3 by 5 जो है यह अंदर the water यहाँ पर 3 by 5 जो है यह इसका अंदर the water है तो calculate यहाँ यहाँ पर लिप देता हूँ तो यह अंदर जो volume है यह 3 by 5 तो हमको find करना है इस वूड की density तो दीगे यह float हो रहा है इसका मतलब इसके ओपर जो weight है इसका जो weight है वो ही क्या रहेगा equal to buoyancy force रहेगा मतलब वो ही equal to आपत्रश रहेगा that is equal to buoyancy force तो हमको यहाँ पर इस वूड की density निकाल लिए तो हम question कैसे start करेंगे law of floatation यहाँ पर यूज हो रहा है तो आप यूज कर सकते हो के यहाँ पर यह float हो रहा है तो weight of the solid weight of wood weight of wood is equal to what? अपत्रश तो weight of wood हम जानते है that is mass of solid into G और अपत्रश क्या रहेगा यहाँ पर mass of water displace into G अब हम लोग इसको density के terms में लिख सकते है density is mass upon volume तो density of solid into volume of solid into G mass of water displace is equal to density of water into volume of water displace देखे कितना आएगा 3 by 5 into volume of solid into G तो यह अब यह देखे यहाँ पर यह volume of solid को आप cancel कर सकते है यहाँ पर यह cancel हो रहा है हमारा G भी यहाँ पर cancel हो रहा है तो हमको question में क्या पूछा गया है find the density of wood यानि कि density of solid हमको निकालना है that is 3 by 5 times of यह देखे यह आप यहाँ पर हम निकाल सकते है कि density of wood जो है density of solid is equal to 3 over 5 multiply by density of water numerical calculation में डाल रहा है यहाँ पर density of water 1000 है तो that is 200 तो therefore density of wood देखे आपका कितना आएगा यहाँ पर अगर आप calculation cancel करोगे 5 1s of 5 5 2s are 10 that is 200 that means यह आपका 600 आएगा तो 3 into 2 is equal to 600 600 kilogram per meter cube तो इसका मतल है यह आमारा final answer है that is density of wood is equal to 600 kilogram per meter cube अब नेक्स प्रोब्लम की तरह हम बढ़ते है that is question number 5 यहाँ पर दिया गया है कि rubber ball floats on water it is one third volume outside the water what is the density of rubber यह इसे तरह का problem है यहाँ पर यह देगे यह water दिया गया है तो मैं सबसे पहले यहाँ पर water बना तब और इस question के अंदर दिया गया है कि अगर यह मने water बनाया हुआ है तो यह rubber ball जो है यह float हो रहा है rubber ball देखे यह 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 पर rubber ball है और यह rubber ball जो है यह यह float हो रहा है और one third of its volume outside the water मतलम अंदर volume कितना है अंदर जो volume रहेगा हमारा two by three रहेगा two by three of the total volume अंदर रहेगा आफ हमको पूछा गया है कि इस rubber की density कितनी है अब हमको पूछा गया है कि इस rubber की density कितनी है हम इसको कैसे solve कर सकते हैं हम यहापर law floatation use कर सकते है कि यह float हो रहा है मतलब weight of weight of rubber ball यहीं कि weight of ball is equal to upthrust कि यह float हो रहा है इसके लिए यहाँ पर जो इस पर इस ball के उपर जो लगेगा gravitational force वो equal to क्या रहेगा उसके उपर upthrust तो आप देखे weight of ball जो रहाएगा यह mass of solid into g upthrust जो रहाएगा that is the weight of mass of the water displaced into g आप देखे आप इसके आप density के terms में लिख सकते है that is density of solid into volume of solid into g that is density of water into volume of the water displaced multiply by g और volume of water displaced जो रहाएगा जीकि यह जितना यह अंदर है उतना यह water displaced हुआ रहाएगा यह 2 by 3 of total volume हम यहाँ पर लिखेंगे density of solid into volume of solid into g तो कितना water displaced हुआ रहाएगा जितना यह अंदर है इतना यह volume अंदर है submerged है यह 2 by 3 तो यह 2 by 3 times of volume of solid आएगा 2 by 3 times of volume of solid आएगा यहाँ पर और इसको हम safely इसको cancel कर सकते है density of solid is equal to 2 over 3 density of water हमारा standard है that is 1000 2000 by 3 आएगा density of solid मतलँ यह देखे यह rubber ball है density of rubber ball जो रहेगा हमारा यहाँ पर देखे friends यह हमारा आएगा यहाँ पर 2000 by 3 तो इसका calculation हम करेंगे that is 2000 को हम 3 से divide करेंगे यह देखे 3618 आजाएगा यहाँ पर यह 2 आजाएगा 3618 फिरसे यह 2 आजाएगा 3618 रहेगा और इस तरह से 6.66 ऐसे यह चलते रहेगा तो हम लोग 667 लिख सकते हैं तो density of rubber ball जो रहेगा round up करके हम यहाँ पर लिख सकते है density of rubber ball is equal to 667 यहाँ पर अंसर दिया गया है that is 667 किलोग्राम मेटर पर क्योग 667 किलोग्राम पर मेटर क्योग तो देखे यह हमारा फाइनल अंसर है तो I hope students it is clear to all of you thank you everybody thank you everybody आप आप सकते हैं नहाँ च्कशे अंसर रप्वेशनों भाद है